जय श्री राधे। ये सब अवस्थाएं साधक में आती ही हैं। कभी व्याकुलता आती है, कभी बोरियत आती है, कभी बहुत भजन करने का मन करता है, कभी भजन नहीं करने का मन करता है। यह उतार चढ़ाव रहता है। इसको माधुर्य कादम्बनी नामक ग्रंथ में व्यूढ़ विकल्पा कहा गया है। तो ये होता ही है, इसको इससे होके गुजरना ही होता है। ये परीक्षाएं होती हैं, ये हमारी हमें पक्का करती हैं। और भजन में लगे ही रहना चाहिए, भजन को शून्य नहीं करना चाहिए, भजन को छोड़ना नहीं चाहिए और श्रद्धापूर्वक लगे रहना चाहिए। दूसरी है माला, बिना माला निश्चित फल मिलता ही है, माला से फल मिलता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन यदि आप चलते फिरते, नहाते धोते, उठते बैठते भी नाम जप करते हैं तो उसका भी फल अवश्य मिलता है, एक नाम भी बेकार नहीं जाता है। अब ये दो जन्म तीन जन्म वाली जो बात आपने कही है, ये तो उसके लिए कही है कि जैसे आपको चौंसठ माला करनी है, लेकिन आप के पास टाइम ही नहीं है आठ घंटे का, नौकरी करनी है, दो बच्चे हैं, बीवी है, तो क्या बीवी को छोड़ दूं, बच्चों को नहीं, बच्चों को छोड़ दूं, माता पिता को छोड़ दूं कि नहीं, तो मजबूरी है। तो ऐसे में अपने आप को समझा लेना चाहिए कि मुझे करना तो भजन चाहिए, नहीं कर पा रहा हूँ तो कोई बात नहीं, थोड़ा थोड़ा करता रहूँ, जितना जितना मैं कर पाऊँगा उतना कर रहा हूँ। अब एक जन्म में नहीं मिलेगी तो नहीं मिलेगी, भगवान अगले जन्म, दो जन्म, तीन जन्म में कभी तो अपना दर्शन, अपना प्रेम मेरे को दे देना। नहीं का आप कर पा रहा हूँ, तूने मेरे को ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है कि माता पिता मेरे साथ हैं, बच्चे मेरे साथ हैं, मैं नौकरी करूँ कि भजन करूँ, नहीं नहीं परिपक्व हूँ, छोड़ने वाले तो माता पिता और पति पत्नी को भी छोड़ के आ जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अभी हमारी निष्ठा नहीं बन रही है, हम नहीं कर पा रहे, चाहते हुए भी हम नहीं कर पा रहे, तो ठीक है। जैसे हमारे पास मान लो हमारा कहीं जगन्नाथपुरी दर्शन करने जाने का मन हो और बीस हज़ार रुपये चाहिए हो और बीस हज़ार नहीं हो हमारे पास, तो क्या करेंगे, कूद के थोड़ी मरेंगे। यही तो धैर्य करेंगे भी ठीक है, इकट्ठा करता हूँ मैं, हज़ार रुपया महीना इकट्ठा करता हूँ, बीस महीने में बीस हज़ार हो जाएगा, किसी महीने नहीं होगा तो पच्चीस महीने में हो जाएगा, पच्चीस में नहीं होगा तीस में होगा, दो साल बाद, ढाई साल बाद, भैया हम तुम हुआ हम तो तीन साल बाद जब बीस हज़ार रुपये हो जाएंगे तब हुआएंगे, क्या करें। ये मन को समझाने की बात है और निराश न होने की बात है।
हमें निराश नहीं होना है कि इस जन्म में हमें तो होगी नहीं, हम तो नौकरी में फंसे हुए। अरे नहीं होगी तो क्या हुआ, मर थोड़ी रहे, अगला जन्म फिर ठाकुर देंगे, वो देखेंगे बच्चे के मन में आशा है, उत्कंठा है, आकांक्षा है, तो अगला जन्म फिर देंगे। फिर भजन की तीसरी सीढ़ी पे यदि हम मर गए तो चौथी सीढ़ी पे हमारा जन्म होगा, चार से आठ सीढ़ी पूरी करेंगे, फिर नौ से बारह सीढ़ी पूरी करेंगे। आशा बंदा समुत्कंठा, आशा नहीं छोड़नी है, उत्कंठा नहीं छोड़नी है। और प्रहलाद जी ने कहा था, नाथ जन्म सहस्रेषु येषु येषु व्रजाम्यहम, महाराज मुझे हजार जन्म दे दो, लेकिन बस एक ही कृपा करना कि मैं जिस किसी जन्म और योनि में रहूं आपकी अचला भक्ति में करता रहूं। मेन भक्ति है, मेन प्रेम है, प्रेम, प्रेम सेवा है। वो जन्म का कोई लपड़ा नहीं है, जन्म एक जन्म हो, दो जन्म हो, चार जन्म हो, इससे क्या फर्क पड़ना, भक्ति तो हो रही है ना। वहाँ जाके भी तो हमने शरीर का त्याग करके अंतश्चिंतित देह से, चिन्मय शरीर से ही चरण सेवा और भक्ति करनी है। यदि इस पंचभौतिक शरीर को ही गए रहे और उससे भी भक्ति हो रही है तो कोई खास बात नहीं है। जन्म मरण के चक्कर से छूटने में फिर कहीं स्वार्थ आ जाता है। ठाकुर पर छोड़ दो, अरे तू जन्म दे चाहे कुछ दे, लेकिन अपनी भक्ति जरूर देना, भक्ति रहित तो मुझे नहीं करना। तो इसमें स्वार्थ की पूर्ति भी नहीं होती है। बस लगे रहें, जप करते रहें, सेवा करते रहें, वैष्णव संग करते रहें, थॉट प्रोसेस को सही रखें। देखिए बातें, प्रश्न तो पूछ लिए, सब समझ भी लिया, लेकिन आचरण नहीं करते हैं हम लोग, क्योंकि इस समय ज्ञान की कमी नहीं है। ज्ञान बहुत है, सोशल मीडिया पे इधर उधर सब जगह बहुत ज्ञान है, उसका आचरण हमें करना है, बस इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है, तो बेड़ा पार है। श्री राधे, जय निताई। श्री राधे।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल।